नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चिर परिचित दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बहुत हिमाद दोपून जानकारी ले करके सिर्फ पांच एमेल प्याज के रस में मिश्री मिलाकर पीने से तीन से पांच दिन में किड्नी की पथरी शरीर से बाहर निकल जाए उत्तर भारत में किड्नी स्टोन के ज्यादातर मामले पाए गए हैं और इसी वज़ा से उत्तर भारत को स्टोन बेल्ट के नाम से भी जाना जाता है ज्यादातर मामलों में किड्नी स्टोन की समस्या 20 से 50 साल की उम्र में होती है महिलाओं की तोलना में यह रोग पुरूशों में ज्यादा पाया जाता है मुत्र तंत्र से जुड़ी इस बिमारी में किड्नी के भीतर छोटे छोटे पत्थर जैसे कठोर टुकडे बन जाते हैं जो तकलीफ देह होते हैं आईए सबसे पहले जानते हैं किड्नी स्टोन होने के मुख्यकारणों के बारे में गलत खान पान अनुचित दिन चर्या इस रोग की प्रमुख वजहों में से एक है खाने में नमक का ज्यादा इस्तेमाल भी इस रोग के पीछे का मुख्यकारण है शरीर के भीतर जब नमक और अन्यखनीज पदार्थ एक दूसरे के संपर्क में आते हैं तो पथरी बनने की प्रक्रिया शुरू होती है शुरुवात में इन पथरियों का आकार बहुत छोटा होता है जिस वजह से ये पेशाब के रास्ते बाहर आ जाते हैं धीरे धीरे जब इनका आकार बढ़ता है तब यह बिमारी तकलीफ देह हो जाती है और तब इसके इलाज और एहतियात की जरूरत पड़ती है किड्नी में स्टोन होने के कुछ अन्य कारण भी है जो कि हम आपको बता रहे हैं नमबर वन आनुवन शिक कारण नमबर टू तनाव यानि के हाइपर टेंशन नमबर थर्ड मोटापा फोर्थ डाइबिटीज यानि के मधुमें है नमबर फिर्थ आतों से जुड़ी समस्याएं सिक्स्थ कम पानी पीना सेविंथ लंबे समय तक डाइरिया की शिकाहत रहना नमबर एट गेस्ट्रिक बाइपास सरजरी नमबर नाइन केल्शियम की कमी अब आये जानते हैं किड्नी स्टोन को दूर करने के कुछे घरी लूपायों के बारे में प्याज का रस जी हाँ प्याज में गुर्दे की पथरी के इलाज के लिए और शद्हे गुण पाये जाते हैं इसके प्रयोग से हम किड्नी के श्टोन से निजात पा सकते हैं लगभग सत्तर ग्राम प्याज पांच से दस एमेल रस प्याज का लेना है आपको पीस कर इसको और उसका रस निकाल लेना है और इसे पीना है सुबह शाम खाली पेट इस प्याज के रस में पांच ग्राम सफेद मिश्री मिलाकर नियमित रूप से पांच दिन तक सिवन करने से पथरी के छोटे-छोटे टुकडे होकर बाहर निकलने लग जाते हैं पथरी बड़ी हो तो ये प्रियोग 20 दिन तक जारी रखना चाहिए आपको आप विश्वास रखें क्योंकि लगभग 250 लोगों पर ये शोध होई और उन्होंने बताया कि उनको 3 दिन से असर महसूस होने लगा यानि कि 3 दिन से ही जैसे ही आप ये प्रियोग चालू करेंगे तो 3 से 5 दिन बाद 1 या 2 दिन तक आपको हलका सा रक्त युक्त लाल पेशाब आएगा ये संकेत है कि आपकी पथरी के छोटे छोटे टुकडे हो गए हैं फिर धीरे धीरे ये पथरी पेशाब के रास्ते निकल आएगी पीना किड्नी श्टोन में काफी फायदेमंद होता है निम्भू का रस और जैतुन का तेल बराबर मात्रा में आपको लेना है और मिला लेना है दिन में दो से तीन बार इसे पीना है आपको किड्नी श्टोन से आपको रहत मिल जाएगी इसके आलावा एक और अन्यव पाय भी है तर्बूज जी हाँ किड्नी श्टोन से रहत के लिए निमित रूप से तर्बूज का सेवन करना चीए आपको तर्भूज में मेगनिशियम, केल्शियम और पोटैशियम की अच्छी खासी मात्रा होती है जो किड्नी के लिहाज से काफी फायदे मंद होता है पोटैशियम पेशाब में एसिड लेवल को नियंतरित रखता है तर्भूज में पानी की मात्रा भी ज्यादा होती है जिस वज़ा से प्राकृतिक तरीके से किड्नी से स्टून बाहर निकल जाता है इसके अलावा आप विट ग्रास का भी प्रियोग कर सकते हैं विट ग्रास को पानी में उबाल लेना है आपको पानी जब ठंडा हो जाए तो इसे पीना है रोजाना ऐसा करने से किड्नी एश्टोन और किड्नी से जुड़ी कई और बीमारियां भी खत्म हो जाती है इसके हलावा तूलसी का प्रयोग चमतकारी और शध्य गुनों से परिपून तूलसी किड्नी एश्टोन में भी काफी फायदे मन्त सावित होती है छे महिनों तक रोजाना एक चमत तूलसी के पत्तों के रस के साथ ताजा शहद मिला कर पीने से किड्नी में पथरी का बनना बंध हो सकता है लेकिन ध्यान रखें कि किसी भी प्रकार की व्यक्तिगत चिकितसा शुरू करने से पहले चिकितसक यानि कि वैद्धिूं से परामर्ष करना आवस्यक है क्योंकि माल लीजे आपको कोई अन्य बिमारी हो जिसमें की आपको प्याजा कोई और चीज बरजित हो और उसमें आपने ले लिया पत्री के चक्कर में तो फिर आपको मुश्किल हो जाएगी इसलिए वैद्यों के सलाह के बाद ही आपको इसका प्रियोग करना चाहिए फिर आपके लिए यह बेहद ही कारगर और श्रथि के रूप में कारे करेगी तो यह थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ चुड़ेंगे एक और महतोपून जानकारी को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों